Hello friends, welcome my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम देखेंगे UP Board class 5 का गणित है, गणित ज्ञान, उसका एक चैप्टर है ए, कितना सीखा 5। तो इस वीडियो में, इस प्रश्नावली में जो भी सवाल दिए गए हैं उनके लिए हम हल करेंगे बारी बारी से। तो आप रिक्वेस्ट है वीडियो को फुल वॉच करें। करते हैं प्रारंभ। देख लेते हैं पहला सवाल का का खंड क्या हमें हल करना है। यहाँ पे हमें जो है मल्टीप्लाई करनी है। पहला दिया है काखंड, यहाँ 8078 के लिए 307 से मल्टीप्लाई कर देने हैं, गुणा करनी है। तो इसका क्रम ये देखेंगे, हमने इस तरह से सवाल दिया गया है यहाँ पे और हमने इसको यहाँ पे लिख लिया है, ठीक है। तो सर्वप्रथम जब गुणा करते हैं तो इकाई की तरफ से करते हैं, इकाई के अंक से इकाई के अंक में ही करेंगे, अर्थात 7 की गुणा हम 8 में करेंगे, सात अट्ठे फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। 56 का हमने यहाँ पर 6 अंकित कर दिया है और कैरी में देखेंगे तो 5 चला जाएगा, ठीक है। अब 7 की जो मल्टीप्लाई है वो करेंगे 7 से, सात सत्ते उनचास और 5 आपका 54 के 4 हो जाएंगे और सात सुपर सुपर और चौवन के चार पाँच जो कैरी था वो 5 यहाँ पर 5 अंकित कर देंगे, फिर सात अट्ठे छप्पन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ 56 लिख देंगे। अब ये 7 से हमने सभी जो है अंकों में गुणा कर दी है। इसके बाद हम शून्य से जब गुणा करते हैं किसी भी संख्या में, सेकंड पद देखेंगे यहाँ पर शून्य, शून्य से 8 में, 7 में, शून्य में, फिर 8 में, तो यहाँ सभी का जो अंकित मान होगा वो शून्य ही आएगा, ठीक है। 1 पे 6 के नीचे हम क्रॉस करेंगे और उसके बाद जो है गुणा कर देंगे। फिर हम 3 से गुणा करेंगे तो ये 3 से हमने गुणा कर दिए, तीन अट्ठे चौबीस के चार और हासिल लगे 2 और तीन सत्ते इक्कीस और दो तेईस, हासिल लगे 2, 3 लगा दिए और तीन सुपर सुपर और दो तेईस हो जाएगा, यहाँ पे 2 अंकित कर देंगे और तीन अट्ठे चौबीस। अब इसके लिए हमें क्या करना है, जोड़ देने हैं। 6 का हम 6 लिख देंगे, 4 का 4 और पाँच चार चार नौ, छः तीन नौ, पाँच और दो सात, चार और दो, तो कुल मिला के ये आंसर आपका यहाँ पे आ जाएगा। इसको हम पढ़ेंगे तो इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, अर्थात 24,79,946 ये संख्या आ जाएगी। अब इसके बाद हम देखेंगे इसका जो नेक्स्ट खंड है खा, यहाँ देखेंगे इसमें भी हमें गुणा करने हैं। आप यहाँ देख रहे हैं ये वाला खंड है, इसमें हमें गुणा करने हैं कितने से, 2891 के लिए 269 से हमें गुणा कर देनी है। तो पहले 9 से हम मल्टीप्लाई करेंगे, 9 एकम 9 यहाँ पर अंकित करेंगे, नौ नौ इक्यासी का एक हासिल लगेगा ये आठ, नौ अट्ठे बहत्तर, आठ अस्सी का शून्य हासिल लगेगा आठ, नौ दूनी अठारह और आठ छब्बीस, ये हमने अंकित कर दिया है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्रॉस मारेंगे 9 के नीचे, फिर हम छः छः गुणा छः से करेंगे, छः एकम छः, तो छः नेम चौवन के चार हासिल लगेंगे पाँच और छः अट्ठे अड़तालीस और पाँच तिरपन के तीन हो जाएंगे और छः दूनी बारह और पाँच यहाँ पर सत्रह अंकित कर देंगे। अब हम दो से गुणा करेंगे तो दो एकम दो यानी दो नौ के नीचे एक क्रॉस, फिर सिक्स के नीचे क्रॉस, फिर दो एकम दो, दो नौ अठारह के आठ हासिल लगेगा एक, और दो अट्ठे सोलह एक सत्रह हासिल लगेगा एक, दो दूनी चार और एक पाँच। इस तरह से ये मल्टीप्लाई कर लेंगे और यहाँ पे हमें जोड़ देना है नौ के नौ यहाँ पर एक और छः सात और चार दो छः, छः तीन नौ और आठ सत्रह के सात हासिल लगेगा एक, एक का दो तीन, तीन और सात दस, सत्रह के सात हासिल लगेगा एक, एक एक दो और पाँच सात। तो हम कह सकते हैं इसको पढ़ लेंगे इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, सात लाख सतहत्तर हजार छः सौ उनासी इसका आंसर आ जाएगा। इसके बाद खंड इसका है आपका गा खंड। इस यहाँ हम देखेंगे इस संख्या के लिए छः सौ उनासी से हमें भाग करनी है। पढ़ लेते हैं इकाई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, ठीक है, यानी चौरासी लाख नब्बे हजार दो सौ उनचास के लिए छः सौ उनासी से हमें भाग कर देने हैं। तो ये संख्या हमने यहाँ लिख ली और जिससे जिसमें हमें भाग करनी है वो यहाँ, और ये आप देख रहे हैं ये जो है भागफल आया है, ठीक है, यहाँ भागफल लिखते हैं। फिर हम देख लेते हैं इसकी क्या प्रक्रिया रहती है। यहाँ छः सौ उनासी बड़ी संख्या है, इसको हमें क्या करना है, हम आईडी लगाते हैं यहाँ। तो यहाँ देखोगे आप पहले आठ सौ उनचास, ठीक है, आठ सौ उनचास को लेंगे तो छः सौ उनासी से आठ सौ उनचास ज़्यादा है, तो यदि आठ सौ उनचास में ही हमें भाग करनी है, अर्थात एक बार चला जाएगा। तो एक हम भागफल में लिखेंगे और छः सौ उनासी यहाँ पर अंकित करेंगे। फिर ये लेस करेंगे आठ सौ उनचास में से छः सौ उनासी, तो एक सौ सत्तर आपका यहाँ पर बच जाएगा, ठीक है। अब हमें शून्य यहाँ पर उतार लेने हैं, अभी हो जाएगा एक हज़ार सात सौ। अब हम छः सौ उनासी से एक हज़ार सात सौ जब बार भाग देंगे तो दो बार चला जाएगा, दो यहाँ पर अंकित कर देंगे और छः सौ उनासी का जो डबल हम यहाँ करेंगे तो एक हज़ार तीन सौ अट्ठावन हो जाएगा। इसके लिए एक हज़ार सात सौ में से हम लेस करेंगे एक हज़ार तीन सौ अट्ठावन, तो आपका बचेगा तीन सौ बयालीस, ठीक है। तीन सौ बयालीस जब बच जाएगा तो यहाँ दो हम यहाँ पर उतार लेंगे, अब ये हो जाएगा तीन हज़ार चार सौ बाईस। अब हम जब भाग देंगे इसमें देखेंगे तो पांच बार आपका चला जाएगा, तो ये हो जाएगा तीन हज़ार तीन सौ पिचानवे। अब हम इसको लेस करेंगे तो आप यहाँ देखेंगे तो सत्ताईस बच रहा है केवल, ठीक है। लेस करने के बाद सत्ताईस बच रहा है। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट प्रक्रिया होगी हमारी, चार हम यहाँ पर नीचे अंकित कर लेंगे तो हो जाएगा दो सौ चौहत्तर, तब भी इसमें जो है बाहर भाग नहीं जाएगा। फिर हम क्या करेंगे, शून्य यहाँ बढ़ाने के बाद नौ यहाँ पर उतार लेंगे, अब ये हो जाएगा दो हज़ार सात सौ उनचास। अब इसमें आपका जो है बार चला जाएगा, यहाँ चार बार यहाँ पर चला जाएगा, फिर दो हज़ार सात सौ सोलह जो है आ जाएगा यहाँ पे, और यहाँ लेस करेंगे तो आपका थर्टी थ्री जो है रिमाइंडर बचेगा, शेषफल बच जाएगा।
इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट इसका सवाल देख लेते हैं। घाखंड, यहाँ पर हमें कुछ नहीं करना है, जोड़ना है तो जोड़ लेते हैं, बहुत आसान है। ये संख्या हमने ऊपर लिख ली, उसके नीचे ये लिखी है, फिर ये संख्या लिख ली, ठीक है। इसको एक बार पढ़ लेते हैं। इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, पिचानवे लाख छिहत्तर हजार इक्यासी। सेकंड संख्या आप देखेंगे तो सतहत्तर हजार आठ सौ छियानवे है। उसके बाद नेक्स्ट संख्या देखेंगे आठ लाख इक्यानवे हजार दो सौ उनासी है। जोड़ते कैसे हैं? जोड़ते हमेशा इकाई की तरफ से हैं, तो एक और छः सात हो जाएगा, सात और नौ सोलह के छः हो जाएंगे, हासिल एक यहाँ पर कैरी चला जाएगा इस वाली लाइन में, तो एक और आठ नौ, नौ और नौ अठारह, अठारह सात पच्चीस के पाँच यहाँ पर अंकित करेंगे, फिर हासिल आपके दो यहाँ चले जाएंगे, दो और शून्य दो आठ दस, दो बारह के दो यहाँ पर आप देख रहे हैं अंकित कर दिए हैं हमने, और हासिल आपका एक यहाँ पर आ जाएगा। फिर अब एक हम इसमें जोड़ेंगे तो एक अच्छे सात, सात सात चौदह, सात और एक पंद्रह के पाँच यहाँ अंकित कर देंगे, हासिल फिर आपका एक जाएगा। फिर एक यहाँ पर अंकित करेंगे तो एक सात आठ, आठ सात पंद्रह, पंद्रह नौ चौबीस के चार हासिल आपका दो चला जाएगा यहाँ पे। फिर दो इस पाँच में ऐड करेंगे, पाँच और दो सात और आठ कितना हो जाएगा पंद्रह के पाँच हासिल एक फिर यहाँ पर चला जाएगा, तो एक और नौ दस और आठ दस हो जाएगा यहाँ, सॉरी यहाँ दस। तो ये संख्या आपकी आ जाएगी। इस संख्या को एक बार पढ़ लेते हैं, कितना है? इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, दस लाख, ठीक है, करोड़। एक करोड़ पाँच लाख पैंतालीस हजार दो सौ छप्पन ये संख्या आ रही है। अब हम देखेंगे इसका नेक्स्ट खंड। यहाँ खंड है, देख लेते हैं। यहाँ पर हमें लेस कर देना है, घटाना है, तो इसको हमने ऐसे ही सीधी लिख दिया है। यहाँ क्या करना है हमें, यहाँ इस शून्य में से छः घटाएंगे और यहाँ पर अंकित करेंगे। तो यहाँ शून्य है, शून्य में से लेस घटाएगा नहीं जाएगा, तो हम ढाई लेंगे चार में से, ठीक है, चार में यहाँ, फिर यहाँ और फिर यहाँ। तो यहाँ आपका दस हो जाएगा, दस में से छः जाएगा तो आपका बचेगा चार, यहाँ लिख देंगे। अब यहाँ आप देख रहे हैं इस बारे शून्य जगह पर कितना रह गया, नौ। नौ में से ये नौ चला जाएगा तो आपका बचेगा शून्य, ठीक है। यहाँ भी नौ रह गया, नौ में से ये सात जाएगा तो यहाँ बचेगा आपका दो। अब यहाँ तीन रह गया, तीन में से आठ जाएगा नहीं तो ढाई लेंगे, पाँच में से तेरह, तेरह में से पाँच आठ जाएगा तो यहाँ पर बचेगा आपका पाँच। और पाँच के स्थान पर चार रह गया है और यहाँ देख रहे हैं तो नौ है तो ये लेस नहीं होगा, तो ढाई लेंगे यहाँ से नौ में से शून्य पे, शून्य से पाँच, पंद्रह में से जब हम नौ लेस करेंगे तो आपका बचेगा कितना, पंद्रह में से नौ लेस करेंगे चौदह में से तो आपका पाँच बच जाएगा, ठीक है। अब यहाँ नौ रह गया, नौ में से पाँच जाएगा तो चार बचेगा और यहाँ आठ में से जो है सात जाएगा तो एक बच जाएगा। इस तरह से ये सवाल हम हल कर लेंगे। अब इसका जो है नेक्स्ट खंड देख लेते हैं। ये संख्या है आप, सवाल है आपका दूसरा, ठीक है। दूसरे सवाल का का खंड है यहाँ पे। ये कह रहे हैं कि Zero point seven three seven nine, ठीक है, zero point three seven nine को हमें क्या करना है, भिन्न में चेंज कर देना है। क्या करेंगे, जब हम कोई दशमलव संख्या होती है उसको भिन्न में चेंज करते हैं तो क्या करते हैं, उस संख्या के लिए हम ऊपर अंकित कर लेंगे और इस तरह से बटे जो दशमलव लगा है उसको हम यहाँ हटा देंगे और उसके नीचे एक लिखेंगे और जितने भी अंक इधर हैं उनके आगे बदले हम शून्य यहाँ पर लिख देते हैं। तीन अंक हैं तो आपका जो है तीन शून्य यहाँ पर बढ़ जाएगा। आपका जो आंसर है वो three seven nine upon one thousand आ जाएगा। इसके बाद हम देखेंगे इसका खाखंड देख लेते हैं। यह कह रहे हैं कि एक भिन्न दी गई है, कौन सी भिन्न है, सत्रह सही तीन बटे नौ के लिए हमें क्या करना है, दशमलव में बदल देने हैं। ठीक है, दशमलव में बदलना है तो क्या करेंगे यहाँ पे सत्रह सही तीन बटे नौ के लिए, अब इसकी प्रक्रिया क्या होती है, पहले इसको हम सही में चेंज कर लेंगे तो नौ, इस बार जो नौ हर है उसकी गुणा सही में करेंगे, सत्रह और नौ की गुणा करेंगे प्लस हम तीन इसमें ऐड कर देंगे। ठीक है, इस तरह से हम लिख लेंगे बटे नौ रहेगा। तो सत्रह और नौ की जब मल्टीप्लाई करेंगे, सत्रह नौ में एक सौ तिरपन होता है, प्लस ये थ्री वाला हमने ऐसे लिख दिया तो ये आ जाएगा एक सौ तिरपन प्लस थ्री बटे नौ। एक सौ तिरपन प्लस थ्री को हम जब ऐड करेंगे तो एक सौ छप्पन बटे नौ यहाँ पर आ जाएगा आपका। अब हम क्या करेंगे, हम इसके लिए डिवाइड कर सकते हैं एक सौ छप्पन और बटे नौ के लिए तीन से करेंगे, तीन तीन नौ और तीन पंजे पंद्रह, तीन दूनी छः। ठीक है, अब आ जाएगा बावन अपॉन थ्री। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, तीन से हमें भाग करने हैं, तीन से हमें बावन में जो है भाग कर देने हैं। यहाँ देखेंगे तीन एकम तीन, यहाँ बचेंगे आपके दो, उतारेंगे दो, तीन सत्तर इक्कीस, अब यहाँ बचेगा आपका एक, लगाएंगे दशमलव बढ़ाएंगे शून्य, अब आ जाएगा तीन। इसके बाद हम चलेंगे इसका दो का गाखंड। यहाँ कह रहे हैं कि एक बटे सात के लिए तथा जीरो पॉइंट फोर सेवन को परसेंट में हमें बदलना है। ध्यान रखेंगे, कोई भी भिन्न आपके पास दी जाती है, एक बटे सात है, हमें क्या करना है, यहाँ पे हर के बराबर में या हर के लिए सौ कर लेने हैं या हर के बराबर में सौ कर लेने हैं। ठीक है, तो हमने क्या किया, यहाँ सौ से ऊपर मल्टीप्लाई कर दी और नीचे भी मल्टीप्लाई कर दी, तो ऊपर आपका एक और सौ की गुणा करेंगे तो सौ आ जाएगा, नीचे सात और सौ गुणा करेंगे सात सौ आ जाएगा। अर्थात हम इन सौ के लिए अलग रखेंगे और बटे सात ये रहेगा।
अब हम क्या करने हैं, सात से जो डिवाइड करेंगे सौ के लिए, ठीक है, ये ये सात से जब भाग देंगे तो ये आ जाएगा चौदह दशमलव टू एट, ठीक है, ये आंसर आएगा भागफल। और ये सौ जो रह गया है इसकी जगह पे हम परसेंटेज यहाँ पर अंकित कर देंगे। एक बार फिर समझ लेते हैं, कोई भी भिन्न हमें दी गई है, मान लीजिए एक बटे चार है, इसके लिए हमें प्रतिशत में चेंज करना है तो हर में हमें सौ बना देने हैं। जैसे हम सौ से कितने से गुणा करें कि हर हमारा सौ हो जाए, तो यहाँ चार में हम पच्चीस से मल्टीप्लाई कर दें तो यहाँ पर सौ हो जाएगा, तो पच्चीस से हमें ऊपर भी करनी पड़ेगी, अर्थात पच्चीस ऊपर आ जाएगा हमारा पच्चीस और नीचे पच्चीस चौका सौ आ जाएगा, ठीक है, तो ये पच्चीस परसेंट हो जाएगा। इस तरह से हम ये हल कर लेते हैं। अब इसका जो घाखंड है वो हम देख लेते हैं। तीन पॉइंट सिक्स हेक्टोमीटर में जो है मीटर में बदलना है, तीन पॉइंट सिक्स हेक्टोमीटर को मीटर में चेंज करना है, तो एक हेक्टोमीटर बराबर कितना होता है, सौ मीटर होता है। याद कर लेंगे, एक हेक्टोमीटर मीटर बराबर सौ मीटर होता है, तो तीन पॉइंट सिक्स हेक्टोमीटर में कितना हो जाएगा, तो हम तीन पॉइंट सिक्स के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, गुणा कर देंगे, आंसर इसका आ जाएगा तीन सौ साठ पॉइंट जीरो, अर्थात तीन सौ साठ मीटर ही आंसर इसका आ जाएगा। तो इस तरह से हम गुणा करते हैं, जैसे तीन पॉइंट सिक्स है, इसकी हम सौ से गुणा करेंगे तो गुणा करने पर ये दो जीरो हैं, सौ से करने पर दशमलव पीछे चला जाएगा, ठीक है, तीन सौ साठ दो जीरो लगा देंगे तो एक के बाद दशमलव है, ये आपका आंसर आ जाएगा, मीटर में चेंज हो जाएगा। अब देखेंगे इसका दो का अड़ाखंड, यहाँ कह रहे हैं कि एक लाख सत्तावन हजार छः सौ, ठीक है, मिलीमीटर को किलोमीटर में बदलना है। यहाँ पर कुछ हमें जो है याद रखना है, एक हजार मीटर बराबर एक किलोमीटर होता है। इसी प्रकार एक हजार मिलीमीटर बराबर एक मीटर होता है, ठीक है, एक हजार मीटर बराबर एक किलोमीटर और एक हजार मिलीमीटर बराबर एक मीटर। एक हजार मीटर बराबर एक हजार किलोमीटर होता है, वहीं एक हजार मिलीमीटर बराबर एक मीटर होता है। अब हमें क्या करना है, जो हमारे मिलीमीटर दिए गए हैं इनके लिए हम मीटर में चेंज करेंगे तो हमें एक हज़ार से भाग करनी पड़ेगी, ठीक है। एक हज़ार से हम जब भाग करेंगे तो आप देख रहे हैं दशमलव जो है कहाँ रुकेगा जाके, तीन संख्याओं के आगे, अर्थात एक सौ सत्तावन पॉइंट सिक्स डबल जीरो ये आंसर आ जाएगा, ये मीटर इसमें बन जाएगा। अब इसी को हमें किलोमीटर में चेंज करना है, यहाँ देख रहे हो आप, ये हमने इस मीटर को किलोमीटर में चेंज करेंगे तो क्या करेंगे, फिर हम एक हज़ार से भाग करेंगे यहाँ पे, तो दशमलव आपका देख रहे हो कहाँ पर आ जाएगा, ये आ जाएगा पॉइंट, सबसे पहले दशमलव आएगा, उसके बाद जो संख्या है वो आ जाएगी, अर्थात इसको हम लिख सकते हैं दशमलव वन एक सौ सत्तावन छः किलोमीटर, ठीक है। इस तरह से हम ये आंसर लिख लेंगे। और उसके बाद हम चलेंगे सवाल संख्या दो का चाखंड। बहुत सरल सवाल है। यहाँ करें तीन घंटे को मिनट में बदलो, एक घंटा बराबर कितना होता है, साठ मिनट होता है, और तीन घंटा बराबर कितना हो जाएगा, तीन से गुणा कर देंगे साठ के लिए तो एक सौ अस्सी मिनट आंसर इसका आ जाएगा। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट सवाल संख्या छह खंड है दूसरे का। यहाँ 2.5 ईयर को वर्ग मीटर में बदलना है, तो एक ईयर बराबर देखेंगे तो एक सौ वर्ग मीटर होता है, ठीक है। एक ईयर बराबर सौ वर्ग मीटर होता है, तो 2.5 ईयर बराबर 2.5 गुणा सौ वर्ग मीटर हो जाएगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है, 2.5 में सौ से गुणा कर देनी है, अर्थात आंसर आपका ये 250 वर्ग मीटर आंसर आ जाएगा। अब देखेंगे इसका जाखंड। यहाँ देखेंगे 5.4, 5.4 वर्ग मीटर को वर्ग सेंटीमीटर में बदलना है। हल देखेंगे, एक मीटर बराबर होता है सौ सेंटीमीटर, ये हमेशा याद रखेंगे, एक मीटर बराबर कितना होता है, सौ सेंटीमीटर। फिर एक वर्ग मीटर बराबर कितना हो जाएगा, दस हजार वर्ग सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ वर्ग में बढ़ाएंगे, ठीक है। जब हम एक का वर्ग करेंगे, एक मीटर का एक का वर्ग करेंगे तो एक ही आ जाएगा। जब हम सौ का वर्ग करेंगे, ठीक है, सौ का वर्ग करेंगे यहाँ पे ऐसे, तो ये आप देख रहे हैं दस हजार आंसर इसका आ जाएगा। तो एक वर्ग मीटर बराबर दस हजार वर्ग सेंटीमीटर इसका जो है आंसर होगा। फिर देखेंगे 5.4 वर्ग मीटर बराबर फाइव पॉइंट फोर के लिए हम क्या करेंगे, गुणा कर देंगे दस हजार से। तो गुणा का जब करेंगे तो यहाँ आप देख रहे हैं चौवन हजार इसका आंसर आएगा, चौवन हजार वर्ग सेंटीमीटर इसको लिख देंगे। अब चलेंगे सवाल इसका तीसरा है। कोई भी डिब्बा यहाँ पर आप ले सकते हैं जिसका आकार एक घनाभ के आकार का हो और उसकी जो भुजाएं हैं, लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, इसको नाप सकते हैं। इसमें इतना ही करना है। और इसके बाद देखेंगे सवाल संख्या चार, यहाँ देख लेते हैं। एक लाख मतदाताओं में से पिचहत्तर हजार पाँच सौ मतदाताओं ने मतदान किया, कितने प्रतिशत मतदान हुआ? इसका यही फार्मूला है। यहाँ देखेंगे तो कुल मतदान करने वाले मतदाता हम ऊपर लिखेंगे, कुल कितने मतदाता हैं लिस्ट में वो यहाँ अंकित करेंगे और सौ से हमें गुणा कर देने हैं। जो आंसर आ जाएगा वो इसी का हल होगा। तो हम देख लेते हैं यहाँ पे, तो कुल मतदान करने वाले मतदाता कितने थे, पिचहत्तर हजार पाँच सौ, ये हमने लिख दिया। कुल एक लाख जो है मतदाता थे और गुणा सौ, इसको डिवाइड करोगे तो दो शून्य से ये दो शून्य चला जाएगा, दो शून्य से ये दो शून्य चला जाएगा, दस। ऊपर आप देख रहे हैं सात सौ पचपन के लिए 10 से जब हम भाग करेंगे तो सात सौ पचपन यानी पिचहत्तर दशमलव पाँच, एक के बाद दशमलव लग जाएगा तो ये परसेंटेज आंसर आ जाएगा। अब देखेंगे इसका सवाल पांचवा। एक घनाभ यहाँ दिया है कि निम्नलिखित का आयतन ज्ञात करो। काखंड देख लेंगे, घन है एक, ये आकृति आप देख रहे हैं आपकी स्क्रीन पे है, यह है घन, इसकी एक भुजा है 2.5 सेंटीमीटर। घन जो होता है ऐसी आकृति होती है जिसकी सभी भुजाएं बराबर होती हैं। तो इसका जो घन का आयतन होता है वो होता है घन का आयतन बराबर भुजा क्यू, अर्थात भुजा की जो है घन कर दें, ठीक है, तो आंसर आ जाएगा। तो घन की भुजा कितनी है, 2.5 सेंटीमीटर है। घन का आयतन लिखेंगे बराबर भुजा क्यू, इसके घन का आयतन कैसे, जो 2.5 है इसका हम क्यू कर देंगे, अर्थात तीन बार इसकी कंटिन्यू यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे, गुणा कर देंगे। गुणा करने पर जो आंसर आ जाएगा वो आएगा पंद्रह पॉइंट सिक्स टू फाइव, छः दो पाँच घन सेंटीमीटर। इसका जो आयतन है वो हमेशा घन घन में आता है, घन मीटर है। यदि भुजा मीटर में दी है तो घन मीटर आएगा, सेंटीमीटर में दी है तो घन सेंटीमीटर आएगा। अब इसके बाद देखेंगे सवाल इसका पाँच का जो है खाकन। यहाँ कह रहे हैं घनाभ की लंबाई 1.525 मीटर, चौड़ाई 0.75 मीटर तथा ऊंचाई 35 सेंटीमीटर दी गई है। यहाँ घनाभ की जो लंबाई है वो 1.25 मीटर, इसके लिए हम सेंटीमीटर में चेंज कर लेंगे तो 100 से गुणा कर देंगे। यहाँ पे देख रहे हैं 100 से गुणा करेंगे तो 125 सेंटीमीटर जो है इसकी जो है भुजा हो जाएगी लंबाई, सेंटीमीटर में देखेंगे तो। घनाभ की चौड़ाई है 0.75 मीटर, इसकी भी हम 100 से जब मल्टीप्लाई करेंगे, गुणा करेंगे तो ये 75 सेंटीमीटर हो जाएगी, ठीक है। मीटर से सेंटीमीटर में चेंज कर देंगे चूंकि एक मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर होता है। घनाभ की ऊंचाई हम 35 सेंटीमीटर रखेंगे, वो हमें पहले से 35 सेंटी जो है सेंटीमीटर में दी गई है। अब यहाँ हम आयतन निकालेंगे तो घनाभ का जो आयतन होता है वो एल वी एच कहते हैं, अर्थात लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। अब घनाभ का आयतन देखेंगे यहाँ तो जो लंबाई है 125 है, चौड़ाई 75 है और ऊंचाई आपकी है 35। आंसर आएगा घन सेंटीमीटर में। तो घनाभ का जो आयतन है इन सब की जब मल्टीप्लाई करेंगे, पहले 125 की गुणा हम 75 से कर देते हैं, जो आंसर आएगा गुणनफल आएगा उसकी गुणा हम 35 से करेंगे, फिर जो आंसर आपका आ जाएगा 3,28,125 घन सेंटीमीटर आ जाएगा, ठीक है। इसके लिए यदि मीटर में बदलना है तो आप 100 से भाग कर देंगे इसमें, तो आंसर आ जाएगा 3281.25 घन मीटर। इस तरह से ये सवाल हम हल कर लेंगे। और इसका देखेंगे सवाल इसका छठा, यहाँ कह रहे हैं पानी की एक टंकी तीन मीटर लंबी, दो मीटर चौड़ी तथा 1.5 मीटर गहरी है। बताओ उसमें कितने लीटर पानी आएगा, जबकि एक घन मीटर बराबर एक हजार लीटर माना गया है। अब ये टंकी आपकी दिखाई पड़ रही है, एक एक घनाभ के आकार की टंकी है, ठीक है। घनाभ ऐसा होता है, यहाँ देखो ये आपका घनाभ बन जाता है। यहाँ पे देखोगे तो ऐसे ये भुजा मिला देंगे, फिर ये आपका एक घनाभ बन जाएगा। ऐसे ये टंकी है। तो टंकी की जो लंबाई है तीन मीटर है, टंकी की चौड़ाई दो मीटर है, टंकी की ऊंचाई यानी गहराई मानेंगे 1.5 मीटर। अब हमें टंकी का आयतन निकाल लेने हैं। टंकी का आयतन देखेंगे तो एल वी एच लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई। फिर टंकी का आयतन देखेंगे तीन गुणा दो गुणा वन पॉइंट फाइव घन मीटर में इसका आंसर आ जाएगा। तो टंकी का जो आयतन आया हम तीन तीन दूनी छः और छः की गुणा हम वन पॉइंट फाइव से करेंगे तो पंद्रह छक्का कितना होता है, नब्बे होता है, एक के बाद दशमलव। तो इसका टंकी का जो आयतन आ जाएगा वो नाइन पॉइंट जीरो घन मीटर आ जाएगा, अर्थात नौ घन मीटर इसका आयतन आ जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं एक घन मीटर आप दिया है एक हजार लीटर, तो घन नौ घन मीटर बराबर हो जाएगा आपका नौ गुणा एक हजार अर्थात नौ हजार लीटर, ठीक है। तो ये आंसर आपका आ जाएगा। इसके बाद देखेंगे सवाल इसका सातवां। यहाँ कह रहे हैं कि साबुन की छह टिकियां हैं जिनका इक्यासी रुपये मूल्य है। छह टिकियां कितने की मिलती हैं, इक्यासी रुपए की मिलती हैं, ये लिख दिया। ऐसी ही सत्ताईस टिकियां खरीदने के लिए कितने रुपए चाहिए। तो हमें क्या करना है, पहले हमें यहाँ पर एक टिकिया का मूल्य निकालने हैं। तो यहाँ देखें एक टिकिया का मूल्य कैसे निकालेंगे, तो जो इक्यासी रुपए हैं उनके लिए हम छः जगह डिवाइड कर देंगे, ठीक है। जब इक्यासी के लिए छः से भाग करेंगे तो आंसर आपका आ जाएगा तेरह रुपया पचास पैसा। एक टिकिया की जो कीमत है वो तेरह रुपया पचास पैसे है। इसी प्रकार सत्ताईस टिकियों की कीमत कितनी होगी, तो सत्ताईस गुणा तेरह पॉइंट फाइव जीरो से हम मल्टीप्लाई कर देंगे। इसकी जब गुणा करेंगे तो तीन सौ चौंसठ दशमलव पचास रुपये इसका आंसर आ जाएगा, अर्थात तीन सौ चौंसठ रुपया पचास पैसे की सत्ताईस टिकियाँ मिलेंगी। अब हम चलेंगे इसके बाद नेक्स्ट सवाल देखेंगे। आठवां सवाल है इसका। यहाँ कह रहे हैं कि विद्यालय की सभी कक्षाओं की एक माह की औसत उपस्थिति के प्रतिशत का विवरण दिया गया है। आंकड़ों को स्तंभ चित्रों द्वारा प्रदर्शित करें। कक्षा दी गई है, उसके नीचे उपस्थिति परसेंटेज में दी गई है। तो एक जो है एक चित्र हमने जो प्रदर्शित किया है, यहाँ देख रहे हैं नीचे आप देखेंगे तो कक्षाएं लिखी हुई हैं और उसी प्रकार से ग्राफ बनाया हुआ है। कक्षा एक में अस्सी परसेंट, कक्षा दो में नब्बे परसेंट, कक्षा तीन में सौ परसेंट, कक्षा चार में पचानवे और कक्षा पाँच में पचानवे परसेंट। इस तरह से ये ग्राफ बना सकते हैं। तो ये थे इस वीडियो में इस प्रश्नावली के सवाल। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार।